नमस्कार दोस्तों, KHURANA DAIRY FARM पे आपका स्वागत है। आज की जो वीडियो कवर कर रहे हैं ये आपके अपने फार्म KHURANA DAIRY FARM से है। जिन भाइयों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच सके और अच्छा पशुधन आप जायज़ रेट पे खरीद सकें। आज तीन पशुधन दिखाएंगे, दो तो जोटियाँ हैं पहली बार की, बिल्कुल सुंदर जोटियाँ हैं, और एक ये सेकंड Timer गायें हैं, पूरी बढ़िया गायें हैं ये भी। तीनों के तीनों पशुधन एक से बढ़ के एक है। ये देख सकते हैं पहले नंबर पे नगीना ही है, चार दांत कटड़ी है, सत्रह अठारह लीटर से कम दूध नहीं निकालेगी। पूरी हाइट लेंथ वाली है, देख सकते हैं लंबी चौड़ी, और पहली बार में इतनी हाइट लेंथ बहुत कम पशुओं की देखने को मिलेगी। और हाइट लेंथ नहीं है अकेली, अडर की क्वालिटी ताज़ी ब्याई है सात दिन की। आज मौके पे जो तेरह चौदह लीटर कच्चा दूध है, और ये नहीं है कि ये कह दूँ मैं बिल्कुल जेड ब्लैक है, हल्का सा माथे पे स्पॉट है, पर बहुत साफ जोटी है, ना कोई इस तरह का अपने को डाई कर दी या फाई कर दी, पर पूरा लंबा टाइम दूध देने वाली जोटी है, पहली बार की है, बिल्कुल वाजिब सा प्राइस है। इसकी आपको मिल्किंग वीडियो भी अभी इस वीडियो में चेक करवाएंगे, पर इसको कोई मिल्किंग वीडियो मत मानना, ये तो स्वभाव ही दिखा रही है, समझ लेना कि जहाँ से पाँव रखती है वहाँ से पाँव उठाती नहीं है जोटी। पूरी बढ़िया जोटी है, पहली बार की, सत्रह अठारह लीटर ही दूध देना है। अडर देख सकते हैं कितना खुला है, एच एफ गायों से भी बढ़िया अडर क्वालिटी है, पहली बार में छोटा रिंग सींग है, फुल हाइट लेंथ की है। आजकल के समय में इस तरह का पशु धन निकालना मुश्किल नहीं है, नामुमकिन ही है। पूरी साफ जोटी है और बिल्कुल वाजिब सा रेट है। पीछे कटड़ा है, बिल्कुल शांत स्वभाव की है और गर्दन की लंबाई बिल्कुल छोटा रिंग सींग, पहली बार की चार दांत कटड़ी और चारों कुंटों पे थन लगे हैं। और दुआई चाहे कोई बच्चा दूध निकाल लेना, वो भी आपको दिखाएंगे। बिल्कुल छोटा रिंग सींग है, पूरी साफ जोटी है पहली बार की। इस तरह की जोटियों का कोई रेट नहीं होता, पूरा वाजिब सा पशुधन और बढ़िया बढ़िया पशुधन लाते हैं, वाजिब रेट में ही देना है अपने तो। ये देख सकते हैं अडर की बहुत चौड़े अडर की है और आगे पीछे का अडर है, बिल्कुल शांत स्वभाव की है, चाहे बच्चा छोड़े बिना भी देख सकते हैं। पहलवान जोटी नीचे बैठा लेगी, धार दो और ऐसे दूध लो चाहे इसका दूध निकाल लो, ये कोई मारने चलने वाली नहीं है, बिल्कुल शांत स्वभाव की है। पावस भी पावसने के बाद थन भी बहुत बढ़िया निकालती है और रेट है जो इसका वो भी वाजिब ही है, हमारे हिसाब से तो बहुत वाजिब है। इस तरह की जोटी डेढ़ दो लाख में भी नहीं मिलेगी आज के समय में, और एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये घर पहुँच तक का रेट है। पहली बार में सत्रह अठारह लीटर दूध देना है, चार ही दांत है मुंह में से, बिल्कुल शांत स्वभाव की है, कोई मारने का चलने का कोई स्वभाव नहीं है। हाइट देख सकते हैं, कटड़ी की लंबाई देख सकते हैं, हर तरफ से परफेक्ट एंगल की जोटी है। हर इस दिन का रोज दूसरे नंबर पे देख सकते हैं गायें हैं, बीस लीटर से प्लस दूध देने वाली है और आज आठ नौ लीटर एक टाइम का तैयार है। दूध तो बाईस तेईस लीटर से ऊपर भी देना है, पर अपने बीस ही कह के दे रहे हैं, चला दे। क्रॉस ब्रीड में है, ज़्यादा परसेंटेज साहिवाल की है, पूरी भैंसों जैसी गायें हैं, पीछे बछड़ा है और मात्र बावन हज़ार रुपये में घर पहुँच करेंगे। दोहरा मोटा थन है, पूरी बढ़िया टैंक साइज अडर क्वालिटी है, आठ नौ लीटर एक टाइम का कच्चा दूध है, आज तैयार है।
देख सकते हैं भैंसों जितना ही वजन है, भैंसों जैसी पीठ पूठ है, पूरी मजबूत गायें हैं। और मात्र बावन हज़ार रुपये में घर पहुँच कर देंगे बंद। बिल्कुल शांत स्वभाव की है, कोई मारने चलने वाली तो बिल्कुल भी नहीं है। और टैंक साइज अडर क्वालिटी है, बंद। रात ही अपने फार्म पे आई है, बावन हज़ार रुपये में घर पहुँच कर देंगे। पूरी मजबूत गायें हैं, बहुत बढ़िया अडर क्वालिटी की है। जो भाई घर रखने के लिए लेना चाहता है, भैंसों जैसी गायें हैं, दोहरे मोटे थन की है, क्योंकि गायों का अपना थन लेके आते हैं, भैंसों जैसा ही थन होता है। बिल्कुल शांत स्वभाव की है, कोई मारने का चलने का कोई स्वभाव नहीं है। दोहरा मोटा थन है, पूरी साफ सुथरी गायें और बावन हज़ार रुपये सेकंड ही Timer है, घर पहुँच तक का रेट है। टैंक साइज अडर क्वालिटी है। इस तरह की गायों का लोग अस्सी अस्सी पिचासी पिचासी हज़ार रुपये मांग लेते हैं, पर अपना तो वाजिब सा रेट होता है। पहले दिन से यही काम है और लास्ट तक जब तक काम करेंगे यही काम है कि वाजिब रेट में लानी है और वाजिब रेट में बेचनी है। में देख सकते हैं ब्रीड वाइज कितनी बढ़िया जोटी है, बिल्कुल छोटा रिंग सींग है। पहली बार की है ये जोटी, थोड़ी केयर की होती तो आज भी डेढ़ लाख रुपए की चीज़ थी, पर जो भाई केयर करेगा तो दो लाख रुपए की चीज़ बननी है अगली बार। देख सकते हैं फेस की क्वालिटी कितनी शानदार है और अडर की क्वालिटी उससे भी शानदार है। पीछे भी फीमेल काफ है, महीने के लगभग लगभग ब्याई है ये कटड़ी है, देख सकते हैं पूरी साफ जोटी है, हर तरफ से बहुत ही शानदार जोटी है। हाइट देख सकते हैं जोटी की और फेस की क्वालिटी, क्योंकि नया पशुधन आया थोड़ा चलने में दिक्कत करता ही है, क्योंकि एक दो दिन जब आके सेट हो जाता है। अडर देख सकते हैं कितना साफ है जोटी का, बहुत खुली लेवटी है, आगे पीछे का अडर है, बिल्कुल छोटा रिंग सींग है, पूरी साफ जोटी है, हर तरफ से बंद कोई अडर उडर की पूरी साफ है, आगे पीछे का अडर है, दोहरा मोटा थन है, पीठ पूठ की क्वालिटी है जो पूरी साफ है, काफ़ी बढ़िया लेवटी है, आगे पीछे का अडर है पूरा बढ़िया। देख सकते हैं दोहरा मोटा थन है, बिल्कुल छोटा रिंग सींग है, हर तरफ से परफेक्ट एंगल की जोटी है, पूरी बड़ी जोटी है। और मात्र अट्ठासी हज़ार रुपये घर पहुँच तक का रेट है इसका। पीठ पूठ की देख सकते हैं कितनी शानदार जोटी है, अडर देख सकते हैं कितना खुला है और चौदह लीटर दूध है जो तैयारी का था इसके। बिल्कुल हम तेरह ही कह रहे हैं क्योंकि अपने पास नहीं आई है, एक आधा दिन मन भी नहीं लगाता पशु, एक आधा दिन में पूरी तैयारी पे आ जाएगी तो चौदह से भी ऊपर ऊपर निकाल के दे देंगे, पर बननी दो लाख रुपए की चीज़ है ये। पूरी शानदार जोटी है, ये कोई अच्छी केयर करेगा तो। पीछे ये फीमेल काफ है, दोबारा चला दे, थोड़ी डर रही है क्योंकि नई नई आई है जोटी, पर बहुत ही बढ़िया शानदार जोटी है। फेस फूस की क्वालिटी है जो पूरी ऊंची लंबी है और मात्र अट्ठासी हज़ार रुपये में घर पहुंच कर देंगे। बिल्कुल छोटा सा सींग है, बहुत बढ़िया अडर क्वालिटी की है। अडर देख सकते हैं कितना खुला है जोटी का, पूरा शानदार अडर है। मात्र अट्ठासी हज़ार रुपये में घर पहुंच कर देंगे। पूरी बढ़िया जोटी है हर तरफ से। लास्ट में आपको उसकी बंद, लास्ट में उसकी मिल्किंग वीडियो भी चेक करवा देते हैं। और पीठ पूठ देख सकते हैं पूरी शानदार जोटी है घर रखने वाली।
पहले भी थनों की क्वालिटी देख रहे थे, अभी भी देखना क्या चीज़ बनी है। पूरी साफ़ जोटी है हर तरफ़ से। बिल्कुल शांत स्वभाव की दूध लगा दे बेटे और थोड़ा। पूरी बड़ी जोटी है, बिल्कुल छोटा रिंग सींग है, पूरी साफ़ है हर तरफ़ से। देख सकते हैं पावसने से पहले भी क्वालिटी देख रहे थे और अभी भी देख सकते हैं बंद है बेटे। पूरी साफ़ जोटी है तो हर तरफ़ से देख सकते हैं अब क्या चीज़ है। चारों कुंटों पे थन लगे हैं कटिया के, बहुत बढ़िया बनने वाली चीज़ है। हर तरफ़ से परफेक्ट एंगल की जोटी है, बिल्कुल वाजिब सा ही रेट है, मात्र एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये घर पहुँच तक का। सत्रह अठारह से कम दूध नहीं देना, आज ताज़ी ब्याई है, सात दिन की ब्याई है और चौदह लीटर के आसपास दूध आज तैयार है। तेरह चौदह, क्या पता पूरा निकाले तो पंद्रह भी हो सकता है, पर तेरह चौदह तो है तैयार। बाल्टी खाली दिखा दे बेटे, ये देख, कोई नहीं ठीक है, देखिए देख सकते हैं अब क्या चीज़ है। अडर थन की धार देख सकते हैं किस तरह की जोटी की। पहलवान कटिया है, नहीं तो इतनी शांत स्वभाव की है। रोज पशु ही लाते हैं, यहाँ पाँव रख लिया वो नहीं है हलने चलने का कोई स्वभाव हो इसमें। अगले थनों में भी काफ़ी दूध है कटिया के, गाड़ी बढ़िया है कटिया की, बहुत बढ़िया शानदार जोटी है। पैसे लगने एक बार, पर ये नहीं है कोई याद करेगा चीज़ को। इस घर से काफ़ी पशुधन लाए हैं, पूरे बढ़िया से बढ़िया पशुधन निकलते हैं। जब एक महीने की तैयारी पे आएगी ना कटिया तो देखने वाली चीज़ बनेगी। पीछे कटड़ा है इसके, पूरी शानदार जोटी है। अडर थन की और की जहाँ पाँव रख लिया, ये नहीं है कि हलने चलने का कोई स्वभाव हो इस कटिया का। पूरी बढ़िया अडर क्वालिटी की जोटी है, कोई धार में छर्रा फर्रा कुछ भी नहीं है। चारों कुंटों पे थन लगे हैं और मुठिया ही थन है। दो टाइम तीन टाइम पहलवान कटड़ी है, नहीं तो कई एरिया में सात सात आठ आठ दिन की ब्याई जोटियाँ अपने बच्चे को ही रजाती हैं। और ये चौदह लीटर के आसपास दूध तैयार है, सत्रह अठारह से कम दूध नहीं निकालेगी जोटी, ब्रीड बहुत है जोटी में। देख सकते हैं अगले थनों में भी काफ़ी दूध है जोटी के, ढाई तीन लीटर की गाड़ी होएगी जोटी की, कम से कम होनी है इसकी जब पूरे दूध पे आनी है इसकी, ठंडे दूध की वो भी। ये देख सकते हैं धार दूर की एक नंबर है, बिल्कुल पूरी साफ जोटी है। और एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये घर पहुँच तक का रेट है। जहाँ पाँव रख लिया, यही तो यहाँ के पशुओं की खासियत है, चाहे कहीं से खरीद लेना, पर जो शांत स्वभाव है और लंबा टाइम दूध देने में तो यहाँ से पशु ऊपर के कहीं भी नहीं है।
ये नहीं है कि हम कहते हैं हमारे से खरीदो, चाहे कहीं से भी खरीदो, पर पशु शांत हैं। ये नहीं है कि हम कहते हैं कि हम अपनी बड़ाई करें कि हम बढ़िया पशु लाते हैं जी। सभी लाते हैं पशु, बढ़िया ही है इस एरिया में। लंबा दूध देने वाले हैं, सुंदर ज़रूर कम है, ये तो झोटी सुंदर है, पर वैसे सुंदर पशुधन कम है इधर, पर दूध वाले हैं। दूध कितना ही ले लो, अठारह अठारह, बीस बीस लीटर दूध नॉर्मल सी भैंसें भी निकाल देती हैं, थोड़ी अच्छी केयर करने पे। बाकी यहाँ थोड़ा हमारे एरिया में केयर कम है। पूरी साफ़ सुथरी झोटी है, धार पावस की और की एक नंबर है बिल्कुल। दो टाइम, तीन टाइम आप अपनी जैसे मर्ज़ी मिल्किंग चेक कर लेना। और रेट है एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये घर पहुँच तक का। एड्रेस फिर बता देते हैं, गजसिंहपुर है, जिला श्री गंगानगर है, स्टेट राजस्थान है। गंगानगर से मात्र पचास किलोमीटर की दूरी पे है। बस और रेल दोनों ही आती हैं और बस और रेलवे स्टेशन के बिल्कुल पास में ही है अपना ये जो फार्म है, क्योंकि ये थोड़ी नीली रावी में से बिल्कुल शांत होती है। ये नहीं है देख लो जहाँ पाँव रखा है, चाहे मैं पीछे बोल रहा हूँ या कर रहा हूँ कुछ, ये नहीं है कि जहाँ से पाँव रख लिया हटा लेगी। जहाँ पाँव रख लिया वहीं अपना आरामदारी से खड़ी है, बिल्कुल शांत स्वभाव की है। दो टाइम तीन टाइम आप अपना, अभी तेरह चौदह लीटर कच्चा दूध ही है ये, समझ लो सात दिन में कौन सा दूध बनता है। और पहलवान कटिया एक महीने तक दूध बनाती रहती है, सत्रह अठारह से कम दूध देने वाली झोटी नहीं है। जैसे ये दूध पे चल रही है, रोज पशुधन ही लाते हैं। पूरी शांत स्वभाव की है और जहाँ पाँव रख लिया वहाँ से कोई हलना चलना कुछ नहीं है। तेरह चौदह लीटर दूध आज निकाल के खरीद सकते हैं, पर शांत बहुत है झोटी, दूध वाली है पूरी, बरीकी बहुत है, पहली बार की है। और कोई भाई कही ये जेड ब्लैक है, जेड ब्लैक नहीं है, हल्का सा माथे में भी सपोर्ट है, नाम मात्र सा। ये नहीं है कोई अपने को डाई डुई कर दी है, इस तरह का कोई सिस्टम है। हल्का सा माथे पे भी सपोर्ट है, पर इस तरह की झोटियाँ बिल्कुल शांत होती हैं। देख सकते हैं हर तरफ से परफेक्ट एंगल की है। और अभी अडर देखना बिल्कुल ऐन निचड़ जाता है जैसे नींबू की तरह।
बचा।
कोई नहीं, बच्चे को तो प्याना ही है, बच्चे को पहलवान झोटी है, तैयारी पे आने पे बहुत बढ़िया दूध निकालेगी झोटी। हल्का सा माथे में भी सपोर्ट है, वो भी दिखा देते हैं, ये है देख सकते हैं जो बात है। पर ये नहीं है कि जैसे हलने चलने का कोई स्वभाव हो इसका। छोड़ दे बच्चे, देख सकते हैं बिल्कुल चोर स्लेवटी है बिल्कुल। अब निचोड़ भी देख सकते हैं झोटी का किस तरह का। और एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये घर पहुँच तक का रेट है। पीछे ये मेल का कटड़ा है। बाकी सभी भाइयों का वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जल्दी मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी भाइयों को राम राम।